हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज के दिन के पहले वीडियो की बात करें तो वो भी आप लोग देख सकते हैं, बाजार गिरावट के पीछे का मेजर कारण क्या है, स्टडी करने के लिए आसानी हो जाएगी, तो इस वीडियो का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ फिलहाल हम लोग को देखने को मिल रही है। देखिए, मैं वीडियो के शुरुआत में ही क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों, ये जो खबरें चल रही है ऑब्वियसली ये रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेस के जरिए हम लोग को सुनने को देखने को यहाँ पे मिल रही है। ऑफिशियली कोई भी खबर फिलहाल तो देखने को नहीं मिल रही है, राइट। बट जैसे कि आप लोगों को पता है कि ये जो रिपोर्ट रहते हैं, सोर्सेस रहते हैं, और खास करके इतनी बड़ी खबर, राइट, मतलब हम लोग कह सकते हैं कि चांसेस उसके सच होने के हो सकते हैं। तो क्या है खबर, तो चलिए अभी आ जाते हैं दोस्तों। IT sector में दोस्तों महाभूकंप अभी हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। मतलब मीडिया सेक्टर में आप लोगों ने देख लिया, पीवीआर आइनॉक्स का हम लोगों को अभी मर्जर देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन फाइनेंस सेक्टर में हम लोगों ने भूकंप देख लिया, किससे रिलेटेड, सेम मर्जर से ही रिलेटेड, एक्विजिशन से related, HDFC bank and HDFC limited, right. इन चीज़ों को टाइम लगता है। तो दोस्तों अभी नंबर है IT sector का। दो बड़ी दिग्गज कंपनियां दोस्तों यहाँ पे मर्ज होने जा रही है। एंड ये मर्ज होने के बाद हम लोग ज़रूर कह सकते हैं जो IT company के दिग्गज स्टार है उनको बहुत ही अच्छा खासा वो कंपटीशन देने की कोशिश ज़रूर करेंगी। सो, हम लोग को पता है कि IT sector के बड़े-बड़े प्लेयर्स कौन से हैं, तो TCS है, आप सभी लोगों को पता है, देन infosys है, देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो Wipro का नाम हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। देन अगर हम लोग बात करें तो HCL Technologies का नाम देखने को मिल जाता है। देन अगर हम लोग बात करें टेक महिंद्रा, तो ये बड़े नाम है दोस्तों, राइट। तो इनको पूरी तरीके से अभी ज़बरदस्त झटका लगने वाला है, इनको ज़बरदस्त टक्कर देने के लिए एक बहुत बड़ा कॉम्पिटिटर यहाँ पे बाजार में उतरते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है दोस्तों। तो कौन सी कंपनी, लार्सन एंड टुब्रो। अभी आप बोलोगे Larsen and Toubro, L&T and IT sector, तो यस दोस्तों, अगर आप मार्केट में अच्छी खासे, अ, घुल मिल गए हो तो आपको पता है लार्सन एंड टुब्रो के कितने सारे IT कंपनीज आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों उन्हीं में से दो कंपनी का MEGA MERGER हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। मतलब अगर आप L&T की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं मैं विकीपीडिया के ऊपर अभी आ चुका हूँ। थोड़ा सा मैं नीचे जाना चाहूँगा तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये देखिए L&T, L&T मतलब तो वो तो कंस्ट्रक्शन टाइप कंपनी है, राइट, हेवी इक्विपमेंट की बात करें, बट बहुत सारे सर्विसेज में हम लोग को वो देखने को मिल जाते हैं, उसमें IT services भी आती है। एंड अगर मैं थोड़ा और नीचे जाता हूँ तो ये देखिए इसके सब्सिडरीज देखने को मिलेंगे लार्सन एंड टुब्रो के। तो यहाँ पे आप लोगों ने नाम तो सुना ही होगा, L N T Infotech, L T T S, L N T technology services, बाकी जो कंपनीज है फिलहाल हम लोग को लिस्टेड देखने को नहीं मिल रही है। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो एक और कंपनी का नाम है माइंडट्री। यस, माइंडट्री भी L and T की ही कंपनी है, ऑब्वियसली पहले से नहीं थी, 2019 में उन्होंने माइंडट्री को यहाँ पे खरीदा था, कंट्रोलिंग स्टेक खरीदा था। सो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा माइंडट्री एंड उसी के साथ साथ L T I, L N T Infotech, इन दोनों का मर्जर होने यहाँ पे जा रहा है। ये सोर्सेस के जरिए खबर हम लोग को देखने को मिल रही है। देखिए ऐसा भी हो सकता है कि लार्सन एंड टुब्रो इससे रिलेटेड बोल दे कि बाजार ने किसी ने अफवाह फैला दी करके, हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, बट इतनी बड़ी न्यूज़ से रिलेटेड अफवाह थोड़ा सा मुश्किल लगता है। अभी देख लेते हैं हकीकत क्या रहेगी, बट येस न्यूज़ गजब की है। L N T Infotech and दूसरी कौन सी है, माइंडट्री। ऑब्वियसली इसके आज हम लोग को क्वार्टर फोर के नंबर्स भी देखने को यहाँ पे मिले हैं। कोशिश करूंगा अगर वक्त मिला तो इससे रिलेटेड डिटेल में भी बात करेंगे, बट फिलहाल ये जो बड़ी न्यूज़ है इसको कवर कर लेते हैं कि माइंडट्री एंड अगेन कहना चाहूँगा L N T Infotech, इन दोनों का मर्जर होने जा रहा है। ये पॉसिबिलिटी वाली न्यूज़ फिलहाल तो देखने को मिल रही है। अभी L and T इन्फोटेक से रिलेटेड मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं क्योंकि नाम में ही L and T आ जाता है, तो पेरेंट कंपनी कौन रहेगी, इसकी होल्डिंग कंपनी कौन रहेगी, इसका ओनर कौन रहेगा, वो अलग से बताने की, दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। Larsen and Toubro. But yes, Mindtree के मामले में मुझे दिखाना पड़ेगा, आप लोग देख सकते हैं माइंडट्री, मैं थोड़ा नीचे चला जाता हूँ तो इसके पेरेंट मतलब हम लोग बोल सकते हैं इसके पिताजी, आप ऐसा भी बोल सकते हो। तो देखिए Larsen and Toubro 61% share है L and T के पास, सो कंट्रोलिंग स्टेक है, जो चाहे वो डिसीजन लेकर, मतलब कंपनी इन्हीं की है। सो इन दोनों का हम लोग को क्या होते हुए देखने को मिल सकता है, MEGA MERGER, मतलब IT sector में बहुत बड़ा भूकंप। और दोस्तों ये ऐसी वैसी कंपनीज नहीं है, मैं आप लोगों को इससे रिलेटेड पहले थोड़ा सा आर्टिकल पढ़ लेते हैं, फिर हम लोग इसके मार्केट कैप के ऊपर आ जाते हैं, इनके सिनर्जी, अगर ये न्यूज़ सच होती है तो कितना बड़ा डेवलपमेंट हो सकता है वो भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो फिलहाल आर्टिकल को मैं कंटिन्यू करूंगा, तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों लार्सन एंड टुब्रो की फिलहाल तो यहाँ पे बात हो रही है एंड इनके मर्जर की, कौन से मर्जर की, तो इनके दो सॉफ्टवेयर कंपनीज है, राइट, जो फिलहाल बाजार में यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं यहाँ पे, तो उनके मर्जर के फिलहाल तो नाम यहाँ पे, मतलब खबरें हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि कौन सी company, Mindtree limited and L N T Infotech, right, ये दो के नाम फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी इमीडिएटली आप लोगों के दिमाग में नेक्स्ट सवाल आ जाएगा, सर मेरे पास तो LTI है, सर मेरे पास तो माइंडट्री है, राइट, हमें कितना मिलेगा, कौन सी कंपनी बनेगी, कौन सी कंपनी बंद होगी, शेयर कितना मिलेगा। तो दोस्तों जैसे मैंने कहा कि अभी तक ये तो न्यूज़, न्यूज़ कंफर्म भी नहीं हुई है, अगर ये न्यूज़ कंफर्म हो जाती है तो फिर वो बाद में ये सारी चीज़ें swap ratio and all that ये फ्यूचर में आएगा। अगर कंपनी बोल देती है कि नहीं नहीं किसी ने तो अफवाह फैला दी, तो मतलब यहीं पे सब कुछ कहानी game over, right. But chances कम है, इतनी बड़ी न्यूज़ रहेगी और जैसे कि आपको पता है इतने बड़े न्यूज़ को सीक्रेसी रखना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, तो किसी ना किसी ने तो यहाँ पे इस चीज़ें हम लोग को बाहर आती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। इसीलिए तो अप्रिशिएट किया गया था एच डी एफ सी लिमिटेड और H D F C bank का मर्जर किसी को भी नहीं पता, सुबह उठते ही सबको पता चल गया, साढ़े सात बजे के आसपास न्यूज़ आ रही है कि इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस ले ली और बोल दिया कि हम लोग मर्जर कर रहे हैं करके, राइट। मिस्टर पारेख ने भी ये बातें बोली थी कि हमारी सीक्रेसी देखो कितना है कि वरना न्यूज़ वालों के कैसे कोई ना कोई इनसाइडर खबर रहता ही है, वो निकाल लेते हैं। सो अभी आप लोग देख सकते हैं, ये देखिए मैं वापस कह रहा हूँ Mindtree and L N T Infotech, right. यहाँ पे बताया जा रहा है कि नेक्स्ट वीक, यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए नेक्स्ट वीक यहाँ पे इनके मर्जर से रिलेटेड कोई ना कोई बातचीत हो सकती है एंड इसी से रिलेटेड फिर स्वैप रेशो क्या रहेगा नहीं रहेगा, वो अगर न्यूज़ आएगी तो ऑब्वियसली मैं उसके ऊपर डिटेल वीडियो तो बना ही दूंगा। बट जैसे कि आपको पता है कि फिलहाल ये सारी चीज़ें हम लोग को सोर्सेस रिपोर्ट के जरिए ही देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि L&T इन्फोटेक में तो लगभग 74% L&T का है, MINDTREE में तो 61% है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम होगा नहीं कि मतलब कुछ इश्यूज हो जाएंगे। ये इन्हीं के कंपनीज है, पूरा शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से अगर हम लोग बात करें वो डिसीजन उन्हीं के फेवर में यहाँ पे ले सकते हैं, राइट। एंड ये सारी चीज़ें हम लोग को फिलहाल ब्लूमबर्ग में भी कवर होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। Then दोस्तों ये एक नेक्स्ट पैरा जो कि इस कंपनी के इस मर्जर को और भी चार चांद लगा दे, मतलब आप देख सकते हैं द टू कंपनीज, ये दोनों कंपनी है IT sector से ही बिलोंग करती है, बट सबसे अच्छी बात minimal overlap in the business, मतलब इन दोनों के बिजनेसेस या फिर क्लाइंट की अगर हम लोग बात करें, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल सेम है करके ओवरलैप नहीं कर रहे हैं। मतलब यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं अगर यहाँ पे L&T इन्फोटेक के पास अगर कोई क्लाइंट है ए बी सी डी करके, ठीक है, और MINDTREE भी सेम उसी टाइप का थोड़ा बहुत बिजनेस करता है, IT sector से ही बिलोंग करती है, तो इनके जो क्लाइंट है वो ए बी सी डी नहीं है, कोई एक्स वाई जेड रहेंगे या फिर कोई और रहेगा। मतलब क्या इन दोनों का मर्जर करेंगे तो ऐसा नहीं है कि क्लाइंट बी इनके पास भी है एंड इनके पास भी है, तो फिर वो मज़ा नहीं, राइट। अभी आप लोगों को समझ में आया होगा कि मतलब दोनों के पास अलग-अलग टाइप के क्लाइंट्स देखने को मिल रहे हैं और जो ओवरलैप है भी थोड़ा बहुत ही है जो कि आप लोग देख सकते हैं। मतलब इन दोनों के मर्जर का ज़्यादा से ज़्यादा फायदा होते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। यही पैराग्राफ हम लोग को बताता है कि जो नई कंपनी यहाँ पे इनकी मर्ज होके आएगी वो और भी कमाल का परफॉर्मेंस दे सकती है। The two companies have a minimal overlap in the business और the clients and tie up अगर इनका हो जाता है सो ज़बरदस्त इनका यहाँ पे हम लोग को प्राइसिंग पावर भी देखने को मिलेगा एंड इनके कॉस्ट भी रिड्यूस हो जाएंगे, राइट। ये सबसे बड़ा एडवांटेज होता है मर्जर का, सिनर्जीज क्रिएट हो जाती है। सो हम लोग जरूर कह सकते हैं एक बहुत ही धमाकेदार खबर ये हम लोग को देखने को मिल सकती है अगर ये खबर सच हो गई तो। सो ऑब्वियसली यहाँ पे जब भी इस तरीके की खबर आ गई, MINDTREE को पूछा गया, L&T इन्फोटेक को पूछा गया, LARSEN & TUBRO को पूछा गया, तो थोड़ी ना कोई आके ये बोलेगा हाँ आप बिल्कुल सही बोल रहे हो करके। तो ऑब्वियसली किसी ने भी यहाँ पे क्या किया है, चीज़ों को बोलना मना ही कर दिया है। तो देख लेते हैं इससे रिलेटेड कोई खबर यहाँ पे फिलहाल आती है या नहीं। एंड अगर देखा गया तो मार्केट भी इसके चलते थोड़ा बहुत रिएक्ट यहाँ पे कर सकता है। सो ज़रूर आप लोगों ने कल के दिन के हिसाब से MINDTREE, L&T इन्फोटेक इन दोनों के ऊपर आप लोगों ने फोकस बना के रखना है। MINDTREE की बातें अलग हो सकती है because MINDTREE के नंबर्स भी यहाँ पे है, उसका भी अलग से रिएक्शन देखने को मिल सकता है। बट येस, इस न्यूज़ का भी इंपैक्ट हम लोग को L&T इन्फोटेक के ऊपर कल के दिन देखने को यहाँ पे मिल सकता है। If I am not wrong शायद से कल के दिन L&T इन्फोटेक के भी नंबर एक बार चेक कर रहे हैं ना, मैंने ऐसे ऊपर से बोला है, बट इसी हफ्ते है। सो बहुत ही कमाल की न्यूज़ देखने को यहाँ पे मिल रही है। और जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि L&T इन्फोटेक की अगर हम लोग बात करें, ये ऐसी वैसी कंपनी नहीं है, हम लोगों ने इसको देखा था तो बहुत ही छोटी कंपनी थी, पचास हज़ार करोड़ का मार्केट कैप एंड अभी तो एक लाख करोड़ का मार्केट कैप बन चुका है। L&T इन्फोटेक ही खुद में इतनी बड़ी कंपनी है कि मैं आपको क्या बता दूं, बहुत बड़ी ब्लू चिप कंपनी है, डिजर्व करती है निफ्टी फिफ्टी में होने के लिए। बट ऑलरेडी निफ्टी फिफ्टी में पांच पांच IT कंपनीज है जो शुरुआत में मैंने आप लोगों को यहाँ पे दिखा दिए थे। एंड MINDTREE की भी बात करें दोस्तों तो ये भी कोई ऐसी वैसी कंपनी नहीं है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ का, मतलब दोनों लार्ज कैप कंपनी है। एंड ये वन लाख एंड अगर सिक्सटी फाइव के मतलब वन पॉइंट सिक्स फाइव तो नॉर्मली हम लोग बोल सकते हैं, बट ऑब्वियसली ऐसा नहीं रहेगा, सिनर्जीज भी मिल जाते हैं। सिनर्जी मतलब दोनों एक साथ आएंगे तो कुछ फायदा होगा, तो आप लोग पकड़ सकते हैं कि इनका जो आने वाला मार्केट कैप रहेगा वो बहुत ही कमाल का यहाँ पे हो सकता है। ये कंपनी बहुत बड़ी हो सकती है, एटलीस्ट दो लाख करोड़ की तो कंपनी इन दोनों का मर्जर हो जाता है तो दो लाख करोड़ की कंपनी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। एंड ये बाकी IT companies को ये दोनों मर्जर के साथ जो बनने वाली कंपनी रहेगी वो कमाल का टक्कर यहाँ पे दे सकती है। सो जितनी इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिया है। मैं वापस यहाँ पे दो बार रिपीट कर चुका हूँ, ये तीसरी बार रिपीट कर रहा हूँ। ऑब्वियसली ये जो खबरें आ रही है रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेस के जरिए आ रही हैं। L&T जब तक इससे रिलेटेड कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दे तब तक हम लोगों ने इसको तो कंफर्म तो नहीं मानना चाहिए, बट आपको पता है मार्केट में यही चलता है, buy on rumours sell on news, but वो ट्रेडर लोग इस्तेमाल करते हैं। एज अ इन्वेस्टर ये दोनों कमाल के स्टॉक्स है, ये हम लोग को यहाँ पे पता है। तो अगर आपके पास रहेगा तो वैसे भी विन विन सिचुएशन ही है, अगर हो जाता है मर्जर तो अच्छी बात है, एंड अगर नहीं भी होता है क्या फ़र्क पड़ता है, थोड़ी ना दोनों खराब घटिया कंपनी की मर्जर से ही ये आगे बढ़ने वाली थी। सो दोनों कंपनी का अपना अपना अच्छा ही बिजनेस है, तो बिंदास आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो। सो, आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन कर सकते हो। पच्चीस वीडियो की लिस्ट है बेसिक ऑफ Stock Market से रिलेटेड, वो आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। आपका नाम और कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है बस इतना ही मुझे बता देना, तो पच्चीस वीडियो की लिस्ट आप लोगों को एक हफ्ते भर के अंदर यहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।